नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Tc Tailor चैनल में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि ये अम्ब्रेला मशीन है, इसमें कितने तरीके के बूट लगते हैं और जो है मतलब कंप्लीट बताऊंगा कितने तरीके के बूट लगते हैं और इससे क्या-क्या आप कर सकते हैं। तो ये चीज़ इसमें बताऊंगा कंप्लीटली ताकि आपको सब कुछ इसमें समझ में आ जाए कितने तरीके से बूट लगते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए लाइक जरूर करें, चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर हम दिखाते हैं, ये है मेरे पास कुछ बूट जो कि ये यहाँ पर मैंने रख दिए। अब देखिए इस मतलब ये कम है अभी, और भी इससे ज़्यादा आते हैं बूट, तो वो कौन-कौन से आते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा और कभी वीडियो बनाऊंगा तो उसमें मैं लाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो है पहले बूट की तो बात करें तो ये तो आपको पता ही होगा, और ये जो मशीन में लगता है अम्ब्रेला में, इसके दो तीन तरीके आते हैं, मतलब दो तीन तरीके के आते हैं। अल्मोनियम के होते हैं ये, और जो है लोहे के होते हैं। तो अल्मोनियम वाले अच्छे होते हैं, जैसे कि ये अल्मोनियम का है तो ये अच्छा है, तो ये इसी में क्या आप लें। तो ये तो मशीन में जो मेन होता है वो होता है, तो इसको हटा देते हैं, मतलब इस, इसको रख देते हैं इधर साइड में। अब दूसरी बूट की बात करते हैं तो ये देखिए सिंगल पैर है। तो सिंगल पैर भी आप लोगों को पता होगा कि सिंगल पैर किस काम में आता है, जैसे कि कहीं पर पैपिन के किनारे पर सिलाई लगाना है जो कि डबल पैर से नहीं लग पाती है, या फिर चैन की कगर पे बिल्कुल लगाना है, तो मतलब उसके काम के लिए ये सिंगल पैर होता है। चैन एन वगैरह मतलब किनारे पे बिल्कुल जैकेट में अगर चैन लगाना हो तो उसके लिए है। ब्लाउज में मोती वगैरह होते हैं, पैपिन वगैरह, तो वहाँ पर किनारे पर सिलाई लगाने के लिए ये काम में आता है सिंगल पैर। तो ये तो हो गया सिंगल पैर दूसरा, ठीक है। बड़ी मशीन के हैं ये सारे, सब फिट हो जाते हैं बड़ी मशीन में। और ये हो गया प्लास्टिक वाला, तो ये काहे में चलता है, तो ये चलता है जैकेट में। तो जैकेट का क्या होता है, जो वाटरप्रूफ कपड़ा होता है तो एक तरफ वो चपकता है हल्का सा, एक तरफ नहीं चपकता है। तो उसमें क्या है, ये वाले बूट जो हैं ये चलाओ तो इनसे नम मारता है कपड़ा, क्योंकि वो एक तरफ चपकता है एक तरफ नहीं चपकता है, तो ऊपर वाला जो नहीं चपकता है वो आगे के लिए भागता है, चपकता है वो जाम होता है, तो इस वजह से तो ऐसे में जो है ये वाले बूट लगाए जाते हैं प्लास्टिक वाले, जो कि बिल्कुल चपका के रखते हैं कपड़े को। तो ये हो गया तीन बूट तीसरे मतलब। और ये क्या है के लिए है, और ये इनके सबके वीडियो मैंने बना रखे हैं, ऊपर आई बटन में आपको मिल जाएंगे। और ये कहा कहा है, तो ये है गेदर का बूट। तो ये जो है इससे गेदर पड़ती है, तो यहाँ से आप जितनी चाहें इससे अगर ढीला करेंगे पेच तो कम गेदर पड़ेगी, टाइट कर देंगे पेच तो ज़्यादा गेदर पड़ेगी। इसका वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में आप देख लीजिएगा क्लिक करके, या इस वीडियो के आखिर में भी वो वीडियो मिल जाएगा। तो ये गेदर का बूट हो गया। और ये सब बहुत फास्ट गेदर पड़ते हैं। मान लीजिए आप पाँच मिनट में कोई चीज़ डाल रहे हैं तो वो कुछ दस पंद्रह सेकेंड में ही काम हो जाएगा, मतलब इतनी तेज़ इससे गेदर पड़ती है।
और और मैं आपको बता देता हूँ ये किस काम में आता है और ये इसके दांते हैं। तो इसका और भी सामान आता है क्योंकि ये जो है ये बूट आप देख सकते हैं इन सबसे बिल्कुल ही अलग है, सिर्फ लोहा इसका मुड़ा हुआ है और बाकी इसमें जो है ये इधर साइड में कटा हुआ है। और ये हिस्सा जो है देखिए ये उठा हुआ है और ये बीच में छेद है और ये एक तरफ कटा हुआ है, मतलब इधर साइड का पूरा हिस्सा कटा हुआ है, ये खाली निकली हुई है। और देखिए इसमें भी स्प्रिंग स्प्रिंग कुछ नहीं है, पीछे सिर्फ लोहे का मुड़ा हुआ है। तो ये किस काम में आता है और इसके हैं ये दांते। तो देखिए दांते भी छोटे हैं, एक तरफ मतलब पूरे हैं और दूसरी तरफ जो आए हैं ये बिल्कुल किनारे के हैं मतलब। अब और दूसरे वाले मशीन के मतलब बात करते हैं तो देखिए कितने बड़े हैं यहाँ पर। तो देखिए ये मशीन के हैं, ये पूरे हैं मतलब यहाँ तक की। और ये देखिए दांते ये ये हैं इसी के मतलब लगेंगे इसी में, जब ये बूट लगाएंगे तब ये दांते लगते हैं। तो इसमें क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। ये है फोल्डर का जो पैपिन जो लगती है, मतलब इतनी चौड़ी पैपिन लगती है, मतलब इसके एक नाप होती है। जब इस इसका और दूसरा मतलब सामान नहीं है जो कि पटरी में एक फोल्डर लगा होता है तो उसमें पट्टी लगी होती है। तो जितना चौड़ाई आपको पैपिन बनानी है या नारा वगैरह आपको बनाना है तो बस उसमें कपड़ा लपेट देना है, मशीन चलाते रहना है, आपको कुछ नहीं करना, खुद ही मोड़ के और वो सिलाई लगाता चला जाता है। तो उसके पटरी में अटैच होता है। तो वो अगर कहेंगे तो इसके ऊपर मैं एक वीडियो बना दूंगा, बहुत ही बढ़िया है। और और ज़रा सा मतलब मिनटों का काम सेकंडों में हो जाता है। अगर आप हाथ से पैपिन लगाएंगे ना, दो सिलाई में पहली बात तो लगाएंगे, ऊपर जो है आपकी टेढ़ी मेढ़ी हो जाएगी और रेप भी हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी। मतलब इससे साफ़ सुथरी एक बराबर बिल्कुल ही और बहुत ही फास्ट लगती है। तो ये इसका बूट है और ये है उसके दांत हैं। तो ये मतलब फोल्डर के लिए काम में आता है पैपिन के। तो इसका वीडियो अगर कमेंट करेंगे तो मैं आप जल्द ही ले आऊँगा, क्योंकि वो फोल्डर जो है जल्दी दिल्ली में मिलता है तो मैं मुझे ऑर्डर करना होगा, उसके बाद ही हम मतलब बना सकते हैं। तो इसलिए कमेंट करेंगे तो मैं बनाऊँगा। अब बात करते हैं एक बूट और आता है जो कि है लपकी सिलाई का। तो वो होता है लपकी सिलाई का। अब ये बूट है इसी की तरह होता है, बस उसके पल्ले कम ज़्यादा होते हैं ऐसे करके, मतलब मेरी उंगली देखिए इस तरीके से ऊपर नीचे होते हैं। उसमें आप क्या करेंगे, आंख मीच के अगर सिलाई लगाएंगे तब भी लपकी ही लगेगी, मतलब जो है वो पैर की नहीं लगेगी। लपकी सिलाई का है तो लपकी ही लगेगी। आप हाथ से छोड़ देंगे मशीन को तब भी वो लपकी ही लगेगी। मतलब कैसे भी चलाएं, कितनी भी स्पीड में चलाएं, कैसे भी चलाएं, कम ज़्यादा नहीं होगी, सिर्फ लपकी ही लगेगी, क्योंकि वो लपकी सिलाई का ही बूट है। अगर कहेंगे तो उस पर भी मैं वीडियो बना दूंगा। तो बस इतने तरीके से बूट मतलब लगते हैं। वो मेरे पास लपकी सिलाई वाला इस समय बूट नहीं है, वो भी मुझे ऑर्डर करना होगा, तो अमेजोन से मैं ऑर्डर कर लूँगा। तो अगर आप कमेंट करेंगे तो इन दोनों पर वीडियो बना दूंगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि कौन कौन से बूट मशीन में लगते हैं, अम्ब्रेला मशीन में लग सकते हैं। अगर इसकी बात करें तो देखिए मैं आपको इसको लगा के दिखाता हूँ। अगर आप ऐसा समझ रहे हैं कि ये नहीं लगेगा तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ।
तो देखिए मैं इसका पेंच को लूज करता हूँ, तो ये लूज किया पेंच को, बूट को ऊपर उठाया और ये देखिए फिट हो गया। मतलब आप अगर सोच रहे हैं कि मतलब ये बूट नहीं है कुछ और है, तो ये मत समझिएगा, मतलब ये फोल्डर का बूट है और ये बहुत ही मतलब यही लगता है, क्योंकि इधर से पूरा कपड़ा लपेट के जाता है। ये जितना चौड़ा आप देख रहे हैं ये हिस्सा बीच में कटा हुआ है, इतना चौड़ा ये नारे के लिए होता है, मतलब नारा साहब की जो पैपिन होती है उसके लिए होता है। फोल्डर में फ्राक वगैरह या कुछ भी सिल रहे हैं तो उसके लिए होता है। ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है। तो अब देखिए इसका सेंटर की बात करें, देखिए सुई का सेंटर बिल्कुल अलग गिर रहा है इससे। तो ये क्या होता है, अब इसको सुई का सेंटर की और इसकी तो बात करें तो ये तो हम ऐसे करके हम इसको मतलब सेंटर पे कर लेंगे, है ना। तो ये देखिए, लेकिन क्या है, अब हमें जो है ये वाले दांते इसमें फिट करना होते हैं। ये दांते फिट होंगे, ये पटरी चेंज होगी और पटरी में ही फोल्डर लगा होता है, तो वो लगा होता है। बस उसको ऐसे करके कपड़े में लपेट के और फिर मशीन चलाते रहो, वो अपने आप ही मुड़ती हुई चली जाती। तो कमेंट करेंगे उस पर वीडियो बना देंगे। तो चलिए फिर दोस्तों, ये वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, के लिए नमस्कार।